हलो दोस्तों, वेलकम टू स्टेटमेट, आज हम आपके लिए बहुत ही भेटरिंग प्रोजेक्ट लेके आहेड, टू एं थ्री भी एचके का, एंटरंस पे कुछ इस तरीके से आपको वीडियो डॉर फोन देखने को मिल जाता है, एंटर करती ही, यह है आपकी एंटरंस लॉ आगे बढ़ते ही दोस्तों, यह है आपका लिविंग प्लस डाइनिंग एरिया, जिसका साइज है लगबक 17 फीट बाइस, सववा 10 फीट इसका साइज है, आपके फरनीचर की आरेंजमेंट यहाँ पर एकदम आसानी से हो जाती है, कुछ इस तरीके से आप आपके सोफा की आरेंजमेंट कर सकते है, उसे के सामने आप आपका टीवी उनिट लगा सकते है, दोस्तों इसकी खास बात यह है कि इसमें आपको लिविंग रूम के साथ एक बालकनी देखने को मिल जाती है, जिसका साइज है लगबक, सववा 6 फीट बाइ 6 फीट, यह बालकनी है तो उप काफी बड़िया साइज की यह बालकनी दी गई है, यहाँ पर डाइनिंग टेबल के लिए अरेंजमेंट करके रखी है, आप यहाँ पर आपका डाइनिंग टेबल सेट अप कर सकते हैं, आगे बढ़ते ही दोस्तों यह है आपका कीचन एरिया, कीचन एरिया भी काफी लोज ड्राइब आलकनी देखने को मिल जाती है, फुल लेंद प्लाटफॉर्म है, सफिशन पॉइंट्स प्रोइड किये गए है, आपके वाशिंग मशिन के लिए, आपके वाटर प्यूरिफायर के लिए, लाइट एंड वेंटिलेशन के लिए विंडो प्रोइड है, सिंक प्रोइडेड है, विट टू टैप्स, यहाँ पर आप आपके वाशिंग मशिन की आरेंजमेंट कर सकते हैं, दोस्तों अगर आपने हमारे इस चानल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो इससे सब्सक्राइब ज़रूर करें, और इसी तरीके के नए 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 वीड प्रोइड बैसावा 10 फीट, काफी बढ़िया साइस का ये बेडरूम दिया गया है, यहाँ पर आप आपके चिल्डरंस की स्टेडी टेबल की आरेंजमेंट कर सकते हैं, यहाँ पर आपको एक नीश स्पेस देखने को मिल जाती है, जहाँ पर चिल्डरंस का वाडरोब आप बना सकते हैं, यहाँ पर एक चोटा सा स्टेंडाउट बालकनी आपको देखने को मिल जाता है, तो इस रूम में भी प्रॉपर फरिनीचर की अरेंजमेंट हो जाती है, इस प्रोजेक्ट में दोस्तों आपको काफी सारी modern amenities भी देखने को मिल जाती है, पूरे घर में आपको बड़िया साइस का यह bedroom दिया गया है, यहाँ पर भी आपके पूरे फरिनीचर की arrangement काफी आसानी से हो जाती है, यहाँ पर आप आपके wardrobe की arrangement कर सकते हैं, इस फ्लैट की खास बात यह है कि यह रूम के साथ भी आपको आटाच एक बालकनी देखने को मिल जाती है, इसका कॉमन वाश बेसिन बहार की तरफ दिया गया है, यह है आपका कॉमन वाश रूम, इसका साइज है लगबग छे फीट बाई साड़े चार फीट सारे के सारे प्रीमियम टाइलिंग्स और फीटिंग्स आपको देखने को मिल जाएंगे, आगे बढ़ते ही दोस्तों, यह है आपका थर्ड बेडरूम, आप इसे आपके मास्टर बेडरूम की तरह डिजाइन कर सकते हैं, इसका साइज है लगबग ग्यारा फीट बाई सवा ड्रेसिंग टेबल भी लगा सकते हैं, इसके साथ भी अटेच आपको एक थर्ड बालकनी देखने को मिल जाती है, जिसका साइज अलगबग 6 फीट बाई 6 फीट, तो दोस्तों इस फ्लैट के साथ आपको तीन बालकनी देखने को मिल जाती है, यह है इसके साथ अटेच वाल वाश्रूम इसका साइज है लगबग 8 feet by 4.5 feet इसमें भी आपको प्रीमियम टाइलिंग्स और फीटिंग्स देखने को मिल जाएगी मिन्वाइल आप ये वीडियो देख सकते है या ये प्लेलिस भी आप देख सकते है थैंक यू फॉर वाचिंग दोस्तो